हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में जामिया मिल्लिया इस्लामिया के स्कूल में जो भी स्टूडेंट्स 11th science में एडमिशन लेना चाहते हैं, आज हम इस वीडियो में सबसे पहले किस तरीके से उनको तैयारी करना चाहिए, बुक लिस्ट को लेकर कौन कौन से बुक पढ़ना है, इसके अलावा उस कोर्स में Eligibility क्राइटेरिया क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न हो गया, क्वेश्चन पेपर का लेवल हो गया, इसके अलावा और जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो स्टूडेंट को चाहिए हो या पता होना चाहिए उसके बारे में बात करेंगे डिटेल से, साथ ही फॉर्म्स को लेकर भी। हालांकि ये प्रोस्पेक्टस लास्ट ईयर का है बट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि आपको पता ही होना चाहिए कि जो इनके प्रोस्पेक्टस होते हैं उसमें वो सारी चीज़ें मेंशन होता है, लाइक आपके एंट्रेंस टेस्ट कब होंगे, कब आपके एग्ज़ाम्स होंगे, क्या आपके सिलेबस रहेंगे और एग्ज़ाम पैटर्न क्या होने वाला है, वो सारी चीज़ें। तो उस हिसाब से देखा जाए तो लास्ट ईयर जो पेपर हुआ है, मतलब अगर हम एग्ज़ाम्स की डेट की बात करें जो आप नॉर्मली आप पूछ रहे हैं, चाहे वो 11 साइंस वाले या बाकी कोर्स वाले स्टूडेंट्स हो, तो 11 साइंस का जो लास्ट ईयर पेपर हुआ था वो जून में हुआ था, सॉरी मई, मई में ही कह सकते हैं, लास्ट थर्टी फर्स्ट मई को हुआ था। एक सवाल होगा इस बार कब हुआ, यानी 2023 में कब होगा, तो मोस्ट प्रोबेबली मान के चलिए कि पिछली बार तो लेट हो गया, इस बार मान के चलिए कि मिड मई के आसपास में, यानी 15 मई के आसपास एज एक्सपेक्टेड मान कर चलिए, या हो सकता है उससे पहले भी हो। अब एक सवाल होगा कि बोर्ड के साथ तैयारी कैसे करें, तो उस पर एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे कि अगर आपका भी बोर्ड है उसके साथ आप 11 साइंस की तैयारी कैसे करेंगे उसके बारे में अभी आगे हम बात करेंगे, उस पर सेपरेट वीडियो आ जाएगी। लेकिन अभी अगर हम एंट्रेंस एग्जाम की बात करें तो मैंने बता दिया। रहा सवाल फॉर्म्स को लेकर, तो इन्होंने फॉर्म्स को लेकर भी इन्फॉर्मेशन दिया था, तो मैं उससे पहले थोड़े फॉर्म को लेकर भी बता ही दूंगा यहाँ पे। खैर अगर आप फॉर्म को लेकर पूछना चाह रहे हैं तो मैं आपको इन शॉर्ट में बता दूं, जो भी स्टूडेंट्स 11 साइंस में अगर जामिया में एडमिशन लेना चाहते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म फिल या एडमिशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, तो होपफुली ऐसा होगा मार्च के मंथ में, मार्च के मंथ में इनके फॉर्म आ जाएंगे। एटलीस्ट 1 मंथ रहते हैं फॉर्म फिल करने का, तो अगर आप मार्च मंथ में अपडेटेड रहेंगे तो होपफुली आप आराम से फिल कर पाएंगे। बाकी अब हम बात करते हैं आपके लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हर जैसे यहाँ पे भी मतलब जितने भी यूनिवर्सिटीज है, जितने भी कॉलेजेज हैं, हर जगह पे रिजर्वेशन का क्राइटेरिया होता है, तो यहाँ पे भी रिजर्वेशन का क्राइटेरिया होगा। एक कॉमन सा क्वेरी होगा कि लाइक सर अभी हम टेंथ पास हुए नहीं हैं तो जामिया का फॉर्म कैसे फिल करें। देखिए अभी कोई ज़रूरत नहीं है, आप टेंथ पास हो या ना हो, अगर आप टेंथ में हैं तो भी आप मतलब टेंथ पे हैं या टेंथ पास आउट हो चुके तो भी फिल कर सकते हैं। क्या है फिल करने का तरीका, बड़ा सिंपल है। जब फॉर्म फिल कर रहे हो तो वहाँ पे सिर्फ आपके स्कूल का नाम पूछा जाता है, और अगर आप टेंथ पास हो चुके हैं तो सर्टिफिकेट अपलोड करिए, नहीं पास हुए हैं तो अपेयरिंग डाल के फॉर्म फिल कर दीजिए। मतलब अपेयरिंग डाल देने से आपको कोई वैसा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की ज़रूरत नहीं होगा, सिर्फ आप अपने स्कूल का नाम बता दीजिए, उतना ही में काफ़ी है। तो यानी कि जो भी स्टूडेंट्स फॉर्म को लेकर एक क्वेरी होता है कि सर हमारा होगा कि नहीं होगा, फॉर्म कैसे फिल कर पाएंगे, एग्ज़ाम भी नहीं हुआ, तो एग्ज़ाम हो या ना उससे कोई जामिया को मतलब नहीं होता है। साथ ही यहाँ पे भी रिजर्वेशन, तो सबसे पहले मैं आपको रिजर्वेशन समझा दूँ। अगर आपको 11 साइंस में लेना है तो 30% जो सीट्स है मुस्लिम स्टूडेंट्स के लिए है, 10% मुस्लिम वुमेन के लिए और 10% मुस्लिम ओबीसी के लिए, 5% जिनके अंदर डिसेबिलिटीज है, रिमेनिंग जो 50% जो सीट्स है वो जनरल स्टूडेंट के लिए है। इसका फ़ायदा तब मिलेगा, कश्मीरी स्टूडेंट का भी 5% है, रहा सवाल इस रिजर्वेशन का फ़ायदा तब मिलेगा जब आप फॉर्म फिल करने टाइम अपनी कैटेगरी चूज़ करेंगे तब। बाकी जो सर्टिफिकेट है इन्होंने बताया उस हिसाब से। खैर इसके अलावा यहाँ पे स्पोर्ट्स कैटेगरी के थ्रू भी होता है, तो अगर आपका स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है तो उसके थ्रू भी आपको एडमिशन मिल जाएगा। अब आते हैं आपके फाइनली किस मतलब सीट्स कितने हैं। तो ये रहा एलेवन साइंस का। जामिया सीनियर सेकेंडरी में जो सीट्स है टोटल फोर्टी सीट्स है, और सैयद आबिद हुसैन सीनियर सेकेंडरी में ट्वेंटी सीट्स है, और फिफ्टी सीट जो है वो जामिया गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी में है। अब टोटल देखिए तो फाइव टू यानी कि टोटल काउंट करेंगे तो नाइन्टी यानी वन हंड्रेड टेन सीट्स है सिर्फ आपके जामिया में, और देखिए कंपटीशन कितना ऐसे ही हाई हो जाता है। अगर आप लास्ट कट ऑफ देखेंगे तो अराउंड एक बार थोड़ा मुझे भी क्रॉस चेक करना पड़ेगा, बट मैं आपको एज्यूम बता दे रहा हूँ, एटलीस्ट कट ऑफ जो एटी प्लस गए हैं, तो आपको भी इस साल यानी जो भी स्टूडेंट 2023 में देंगे इलेवन साइंस में एडमिशन के लिए, ये कम से कम तो एटी फाइव प्लस का टारगेट या नाइन्टी के आसपास का टारगेट लेकर जाएंगे। वैसे हम इसके कट ऑफ पे एक वीडियोस बना देंगे, आप देख लीजिएगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि 2023 में कट बाईस में क्या कट ऑफ गया तो 2023 में बस ये है कि क्वेश्चन पेपर डिसाइड करने वाला होता है कि कट ऑफ क्या रहने वाला होगा। बाकी जैसे एग्जाम्स हो जाने के बाद ऑब्वियसली रिजल्ट्स आएंगे, तो रिजल्ट्स आने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बट रिजल्ट्स आ जाते हैं। अब एक कॉमन सा क्वेरी देखिए, अगर आपने टेंथ पास कर चुके हैं तो आपका Eligibility क्राइटेरिया बहुत ज़रूरी है। मतलब जब आपका एडमिशन हो रहे होंगे तो उस टाइम देखा जाएगा आपका मार्कशीट। मार्कशीट में क्या देखा जाएगा, तो जो इलेवन में एडमिशन लेना चाहते हैं उनका sixty one percent total marks होना चाहिए मिनिमम, मतलब आपका टेंथ में मिनिमम सिक्सटी वन परसेंट होना चाहिए, टेंथ आपने पास किया तो। और एटलीस्ट आपका इंग्लिश में जो है forty one percent marks minimum होना चाहिए, और किसी भी सब्जेक्ट में मिनिमम फोर्टी वन परसेंट मार्क्स अगर मिनिमम है तो आपका नहीं हो पाएगा। साथ ही साइंस में एटलीस्ट सिक्सटी वन मार्क्स होना चाहिए, मतलब इंग्लिश में मिनिमम फोर्टी वन मार्क्स और साइंस में भी मिनिमम सिक्सटी वन, इससे अगर कम है, मान लीजिए फिफ्टी फाइव है साइंस में, तो आपको इस एलेवन साइंस में एडमिशन नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया, यानी ये रहा आपका Eligibility क्राइटेरिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें, इसके अलावा बर्थ सर्टिफिकेट अगर आपके पास हैं तो वो ज़रूरत पड़ सकते हैं, अगर नहीं है तो फिर बनवा लीजिएगा, अगर नहीं भी है तो ऐसा नहीं कि आपका बर्थ सर्टिफिकेट नहीं तो एडमिशन नहीं मिलेगा, ऐसा तो नहीं होता है। आपके टेंथ के जो मार्कशीट है ना, उसी को ही as a birth certificate consider किया जाता है, तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब हम आते हैं आपके एग्ज़ाम पैटर्न और एंट्रेंस टेस्ट सेंटर को लेकर। देखिए उससे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, जामिया नॉर्मली अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम दिल्ली में ही कंडक्ट कराते हैं, तो आप अगर तैयारी करें तो ये मानकर चलिए कि आपका भी एग्ज़ाम दिल्ली में ही होगा और मोस्ट प्रोबेबली जामिया में ही होगा, वरना दिल्ली के अराउंड में होगा, दिल्ली के सर्कल में होगा। ठीक, दूसरा अगर हम बात करें तो आप अगर इलेवेंथ साइंस में देना चाहते, देखिए आपका पैटर्न क्या है। पैटर्न ये है कि इंग्लिश में आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का पूछा जाएगा, इंग्लिश से क्वेश्चन, जीके से टेन मार्क्स का, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स, इन सबसे देखिए fifteen, fifteen, fifteen and twenty, total hundred marks का। अब इसी के हिसाब से आप एक पैरामीटर लेकर चल सकते हैं, जैसे पच्चीस मार्क्स है तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इंग्लिश, इंग्लिश पे ज़्यादा ध्यान दे लीजिए। उस तरीके से बाकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, ये जो ऐसे अगर इन सब पे तो देखेंगे तो फोर्टी फाइव हो गया और ट्वेंटी यानी कि सिक्सटी फाइव इधर हो गया और ट्वेंटी फाइव इधर हो गया, तो यानी कि टेन और सिक्स टू एट यानी नाइन्टी मार्क्स। तो अगर आपका जीके बाई the way आप नहीं भी कर पाते उतना बढ़िया से, तो आप चाहें तो ई मतलब एक्सेप्ट जीके बाकी English, physics, chemistry, biology, maths के हिसाब से आप अपना चाहें तो एंट्रेंस क्वालिफाई कर सकते हैं। बस उसमें भी इसमें निगेटिव मार्किंग होता नहीं है, मतलब जामिया के इलेवन साइंस में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो जब ये निगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप आराम से नाइन्टी में चाहें तो एटी फाइव, एटी फाइव नहीं बल्कि एट्टी तो स्कोर कर ही सकते हैं। टेन में कम से कम दो चार पाँच मार्क्स भी लेकर आया तो काफ़ी है। तो ये रहा, मतलब मैं आपको एक एक्सपेक्टेड एनालिटिक बता रहा हूँ। बाकी है कि आप सब में ध्यान दीजिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। आप इंग्लिश को भी उतना ही ध्यान दीजिए, जिसका जितना वेटेज है उसका उसी हिसाब से ध्यान। जैसे इसका अगर ट्वेंटी फाइव मार्क्स का वेटेज पूछा जा रहा है तो इसको आप उतना ध्यान दीजिए। अब एक सवाल होगा कि सर हम इसकी तैयारी कैसे करें, तो अभी हम आगे बताएंगे, लेकिन फिलहाल आपको बता दें एक कॉमन सा क्वेरी सभी को होगा कि सर इसका सिलेबस क्या है। तो आपको सी बी एस ई का टेंथ का सिलेबस तो पता ही है, सिर्फ टेंथ का syllabus N C E R T number one. But वैसे उससे पहले मैं आपको बता दूं टेंथ का सिलेबस सब हर किसी को पता होगा। आप किस, किसी भी बोर्ड से पढ़ रहे हो, लगभग ज़्यादातर टेंथ बोर्ड का सिलेबस कॉमन ही होता है, सेम होता है, तो आप उसको फोकस करिए। बाकी ये है कि आप एक बार इसका सिलेबस डाउनलोड करके सी बी एस ई का एक बार देख लीजिएगा, और वेबसाइट पे अवेलेबल है। अब ऐसे मैं आपको इन शॉर्ट बता रहा हूँ किसको कहाँ से क्या करना है। अगर एक कॉमन सा क्वेरी हो सर, एक तो पहले ही क्लियर करते हैं जितने भी क्वेश्चन होंगे एमसीक्यू होंगे, कोई थ्योरी बेस लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे। चलिए अब हम बात करते हैं तैयारी कैसे करें। सबसे पहले आपको क्या करना है, सिलेबस, आप सिलेबस आप डाउनलोड कर लीजिए। दूसरा आपके पास क्वेश्चन पेपर का होना बहुत ज़रूरी है। देखिए आप पता लगे किसी भी, देखिए तैयारी बहुत, बहुत सारे लोग टेंथ के बुक पढ़ रहे हैं, बट इसका ये मतलब नहीं कि वो भी जामिया के थे, हो सकता है किसी और का तैयारी कर रहे हो। तो उसको लेकर पहले ज़रूरी कि आपके पास क्वेश्चन पेपर हो और सिलेबस, सिलेबस तो मिल जाएगा। क्वेश्चन पेपर का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, अब वहाँ से परचेस कर लीजिएगा। अब अगर हम नेक्स्ट बात करें यहाँ पे कि आगे क्या करना होगा, सबसे पहले आप क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस कर लीजिए कि पेपर का लेवल क्या है, स्टैंडर्ड क्या है। लेवल आपको पता करना है, स्टैंडर्ड पता करना है और बार बार उसको रिवाइज़ करना है, बार बार उसको समझने की कोशिश करना है कि पूछ क्या रहा है। तो एक बार जब आपको आइडिया लग जाएगा तो आप अगर बाई the way पढ़ रहे, पढ़े थे या पढ़ रहे होंगे तो आपको ऐसा लगा कि हाँ भाई ये सवाल का आंसर तो मैंने पढ़ा है या ये क्वेश्चन का मैंने जवाब देखा भी है, तो वहाँ से आपको आइडिया लगेगा कि हाँ भाई अगर इस टाइप का सवाल हमें मिल रहे हैं यानी कि हमने पढ़ा है तो ऐसे ही आपसे भी सवाल किए जाएंगे। ठीक, अब अगर हम नेक्स्ट बात करें इसमें तो पेपर एनालिसिस कर लीजिए और उसके बाद अपनी तैयारी स्टार्ट करिए। रहा सवाल सोर्सेज को लेकर तो या बुक, बुक लिस्ट को लेकर, तो एक तो नंबर एक कि आप N C E R T follow कर लेंगे, नंबर एक बहुत मस्ट है। दूसरा, अगर आप C B S E board से पढ़े हैं तो जितने भी C B S E board के स्टूडेंट उन, उनको जैसे एग्जाम आइडिया का बुक आता है, एग्जाम आइडिया का बुक आता है या फिर ओसवाल का बुक आता है, जो आपके प्रैक्टिस बुक हैं, तो वो प्रैक्टिस बुक अल्टीमेटली आपको जामिया में भी हेल्प देने वाला होगा। इस तरीके से जो स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो वो भी एन सी ई आर टी के साथ साथ बाकी जैसे भारतीय वन हो गया, आर एस अग्रवाल हो गया, कोई भी बुक, ऐसा नहीं कोई फिक्स है, कोई भी एक से दो बुक आप प्रैक्टिस के तौर पे यूज़ कर सकते हैं सप्लीमेंट्री बुक में।
जैसे सी बी एस ई वाले तो रिलेट कर रहे होंगे, उनका भी वो सवाल का आता है और भी अलग अलग पब्लिकेशन का आता है। उसमें होता है कि अच्छे से मतलब एम सी क्यू रहते हैं, काफ़ी प्रैक्टिस करने के लिए रहते हैं, चाहे वो इधर इंग्लिश का हो या बाकी हो, तो आपको वहाँ से हेल्प करेगा अल्टीमेटली। लेकिन यह है कि पेपर ज़रूर देखना है, ये मैंने आपको बता दिया। अब इसका नेक्स्ट अगर बात करें वहाँ से थर्ड आपको एक मन में होगा गाइड को लेकर। देखिए गाइड उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, गाइड बस ये है कि प्रैक्टिस के तौर पे, लेकिन आप ये है कि ऑनलाइन सोर्सेज यूज़ किया करिए। वैसे ये है कि मैं आपको यहाँ पे ऐड कर दूँ, एक वीडियो आएगा जिसमें जो सेलेक्टेड स्टूडेंट जामिया में उनका डायरेक्ट हम लाइव वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करेंगे और आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए। फाइनली वो भी स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं जामिया में सेलेक्ट है तो उनको भी अच्छे से एक्सपीरियंस है, तो वो एक वीडियो अपलोड होगा। लेकिन आप अपने जो भी आपके क्वेरी हो हैं कि सर लाइक किस तरीके से क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, वो सारी चीज़ आप मेंशन कर देंगे, कमेंट कर देंगे, तो हम उस टाइप से ज़रूर वीडियो ला देंगे। अब मैं आपको गाइड को लेकर, आप चाहें तो शफीकुर रहमान का गाइड यूज़ कर सकते हैं, आपके चॉइस होंगे, लेकिन गाइड अल्टीमेटली उतना फ़ायदा नहीं करने वाला होगा, बल्कि गाइड से बेटर ये है कि आप बाय द वे कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं उस चैप्टर का वेबसाइट पे जाके, गूगल पे जाके कम से कम तीन चार वेबसाइट का सॉल्यूशन कर लीजिए, सोल्व कर लीजिए, काफ़ी होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं गाइड तो ले सकते हैं शफीकुर रहमान का या और भी किसी पब्लिकेशन का जिसका अच्छा गाइड हो, बेहतर गाइड हो। ये तो हो गया आपका आ, किस तरीके से करना है। एट द एंड मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं, लास्ट ईयर भी जामिया में स्टूडेंट्स, इवन AMU में भी इलेवन साइंस में स्टूडेंट सेलेक्टेड है। आप अगर इस सिलेक्शन का पार्ट बनना चाहते हैं तो इस Students Info के बिहाफ में ऑनलाइन कोचिंग चलाया जा रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल मेंशन है, आप मैसेज कर लेंगे, उसके बाद आपको इन्फॉर्म कर दीजिएगा क्या है नहीं है सारी चीज़ें कोर्स को लेकर। आप अगर उसका पार्ट बनना चाहते हैं तो मैसेज करिएगा। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी होगा कमेंट करिएगा, किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए होगा कमेंट करिएगा। और जिस भी स्टूडेंट को क्वेश्चन पेपर चाहिए होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मेंशन है, आप परचेज कर सकते हैं। Thank you.